शिरी दुर्गा सप्तशती सस्टम अध्याय मैं सरवग्येश्वर भैरव के अंक में निवास करने वाली परमो तिक्रष्ट पदमावती देवी का चिंतन करता हूँ बे नागराज के आसन पर बैठी हैं नागों के फड़ों में सुशोवित होने वाली मडियों की विशाल माला से उनकी देहलता उदभासित हो रही है सूर्य के समान उनका तेज है तीन नेत्र उनकी शोभा बढ़ा रहे हैं बेहाथों में माला, कुम्भ, कपाल और कमल लिये हुए हैं इस प्रकार देवी का ध्यान करके छटे अध्याय का पाठ आरंभ करते हैं रिशी कहने लगे देवी का इस प्रकार का बचन सुनकर दूद क्रोज से लाल होकर बहां से चला गया और दैतिराज को सब समाचार बिस्तार पूर्वक सुना दिया दूद के वच्चन सुनकर दैतराज क्रोज से आग बबूला हो उठा और दैत सेनापती धूम्र लोचन से बोला हे धूम्र लोचन तुम तुरंत अपनी सेना साथ लेकर जाओ और उस दुष्टा के केश पकड़कर घसीटते हुए बल पूर्वक यहां ले आओ उसकी रक्षा करने के लिए यदि कोई दूसरा सामने आए बहचाए देपता यक्ष अत्वा गंधर्व ही क्यों न हो उसे भी अब अशमार डालना रिशी वोले शुम्ब की यह आग्या पाकर धूम्र लोचन दैत साथ हजार असरों की सेना लेकर चल पड़ा बहा पहुँचकर उसने देट्यों की राजा ने भेजा है तुम स्वयम भी बलवान हो और तुम्हारे साथ विशाल सेना भी है ऐसी दशा में यदि मुझे बल पूर्वक ले चलोगे तो मैं तुम्हारा क्या कर सकती हूं रिशी कहते हैं देवी के यू कहने पर असुर्धूम्र लोचन उनकी ओर द गरजना करके गरदन के बालों को फटकारता हुआ असुरों की सेना पर कूत पड़ा उसने कुछ दैत्यों को पंजों की मार से कितनों को अपने जबड़ों से और कितने ही महा दैत्यों को पटक कर ओट की दाड़ों से फाल करके मार डाला उस सिंग ने अपने नकों से कितनो के पेट फाड दिये और थपड मार कर कितनों के सिर धर से अलग कर दिये कितनों की भुजाएं मस्तक काट डाले तथा दैत्यों के पेट फाड कर उनका रक्त पी लिया क्रोध में भरे हुए देवी के बाहन ने छड़वर में ही असुरों की सारी सेना का सनहार कर डाला दोनों बहुत बड़ी सेना लेकर बहा जाओ उसे बालों से खीच कर अथवा बांध कर यहां ले आओ यदि इस प्रकार उसको लाने में तुम्हे संधे हो तो युद्ध में सब प्रकार के अस्र शस्रों से सारे असुर मिलकर उसको मार डालना उस दुष्टा तथा सिंग के भी मारे जाने पर उस अंभिका को बांध कर साथ लेकर शीगरी लोटाना धुम्र लोचन बधनामक छटाद्याय पूरा हुआ जय माता दी